अस्सलाम वालेकुम and we talking about responding to comments and messages, यानी कि आप कमेंट्स और मैसेजेस को कैसे जवाब देते हैं। अब कोई सोचेगा कि हम इसके बारे में क्यों बात कर रहे हैं, क्यों हम कह रहे हैं कि जी कमेंट और मैसेज क्यों अ, कैसे लिखते हैं। हम तो रोज़ लिख रहे होते हैं, इतने सारे कमेंट्स आते हैं, इतने सारे मैसेजेस, और I am sure कि आप लोग ज़्यादातर जो लोग उधर बैठे हैं उनको फेसबुक पे कोई ना कोई कमेंट आ रहा होता है, एसएमएस पे हो रहा होता है, कोई मैसेजेस आ रहे होते हैं, उन सबको वो रिस्पॉन्ड करते हैं। मेरे ख़्याल में सबसे ज़्यादा हम फेसबुक पे करते हैं। तो वो अब ऐसी कौन सी बात है कि जो मुझे सीखना पड़े कि जी कैसे करते हैं और इसमें नौकरी कहाँ से आ जाती है। एक्चुअली कंटेंट मैनेजर जो होते हैं आ, किसी भी digital marketing फर्म में या एडवर्टाइजिंग में, उनकी पूरी पूरी नौकरी सिर्फ यही होती है और वो करते ही यही है कि वो कमेंट्स और मैसेजेस को रिस्पॉन्ड करते हैं। आपके पास ये अब आहिस्ता आहिस्ता ये वाला जो जॉब है ये आउटसोर्स भी हो रहा है। बहुत से सेलिब्रिटीज़ हैं जो कि उनके पास इतना वक्त ही नहीं होता कि वो बैठ के अपने कमेंट्स के जवाब दें या अपने इनबॉक्सेस को देखें, तो वो लोगों को हायर करते हैं कि भाई तुम मेरे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे या ट्विटर पे मेरी तरफ से जवाब दे दो और मेरे मैसेजेस दे दो। अब ये करते हुए अपने जब आप पेज पे कर रहे होते हो तो बड़ा आसान होता है, मगर किसी और के पेज पे करते हुए बड़ा मुश्किल होता है। क्यों मुश्किल होता है? इसलिए मुश्किल होता है क्योंकि आपको उनकी पर्सनैलिटी को अडॉप्ट करना पड़ता है और फिर लिखना पड़ता है। ये तो एक इंसान के लिए हो गया, चलो अगर मैं किसी सेलिब्रिटी अली ज़फ़र के लिए लिख रही हूँ तो अली ज़फ़र का जो है वो एक ख़ास किस्म का परसोना है, उसी परसोना को मुझे आगे लेकर जाना है, जो उसकी पर्सनैलिटी है उसी को रिफ्लेक्ट करना है उसके कमेंट्स में, उसकी लैंग्वेज कैसी होगी, उसके मैसेजेस कैसे होंगे या जो जवाब है वो किस तरह के देगा, तो वो एक आसान होता है। मगर इसी तरह एक ब्रांड के लिए जब आप जवाब देते हैं या एक ब्रांड के मैसेजेस करते हैं तो आपको ये देखना पड़ता है कि जी ब्रांड की पर्सनैलिटी क्या है। अगर हुकूमत Pakistan की तरफ से आप लिख रहे हैं तो बड़ा एक फॉर्मल तरीके से लिखेंगे, मगर अगर आप कोका कोला की तरफ से लिख रहे हैं तो आप एक बड़े फ़न कैजुअल तरीके से लिखेंगे। अगर आप किसी घी, दूध, तेल की किसी कंपनी के साथ लिख रहे हैं तो उनका एक अलग स्टाइल होगा। तो ये सारी चीज़ें लिखते हुए हमें अपने दिमाग में रखनी पड़ती हैं, हम किस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, किस तरह की हम आ, आ, कितने लंबे तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, कितना फॉर्मल हो रहे हैं, इनफॉर्मल हो रहे हैं, कितना पोलाइट हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं हमें देखनी पड़ती हैं और उस हिसाब से फिर हमें ये कमेंट्स और मैसेजेस लिखने पड़ते हैं। अगेन ज़्यादातर लोग जो है इस वक्त digital पे या online अंग्रेज़ी ही में बात कर रहे हैं, हालांकि अब Urdu आहिस्ता आहिस्ता आती जा रही है तो हम अंग्रेज़ी पे फोकस करेंगे, चाहे वो अंग्रेज़ी हो चाहे Urdu हो, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो वही रहते हैं। ज़बान आसान होनी चाहिए, जिसके लिए जिसको आप जवाब दे रहे हैं।
उसके लिए लिखें, अपने लिए ना लिखें। हैविंग सेड that, आपकी जो टोन और पर्सनैलिटी है वो आपके ब्रांड की या आपकी पर्सनैलिटी की होनी चाहिए, ना कि उस बंदे की। मगर आपने कोशिश ये करनी है कि जो सवाल है या जो बात है उसका जवाब अगर आप दे रहे हैं या कोई बात कर रहे हैं वो ऐसे किया जाए कि उस बंदे को समझ आ जाए। और आपको अगर लग रहा है कि नहीं समझ आया तो आप उसको बाद में दोबारा कहिए कि जी I hope that you been able to understand या if we can help you further let us know. तो ये ओपन एंडेड रखते हैं ताकि इंगेजमेंट और कॉन्वर्सेशन जो है वो चलती चली जाए। इसी यही जो उसूल कमेंट्स के हम इस्तेमाल कर रहे हैं वही उसूल मैसेजेस के होते हैं, एक्सेप्ट कमेंट्स में हमारे पास एक थोड़ा सा आ, जो रूम होता है वो ये होता है कि कमेंट्स हम आगे पीछे आगे पीछे एक डायलॉग के ज़रिए रख सकते हैं, तो वो थोड़ा सा और कैजुअल हो सकता है। छोटे होते हैं कमेंट्स, बहुत बड़े नहीं होते, मैक्सिमम दो से तीन सेंटेंसेस। अगर जितना लंबा कमेंट होगा आमतौर पे लोग पढ़ते ही नहीं हैं, आगे बढ़ जाते हैं। मैसेजेस उसके बरक्स लंबे होते हैं, उनको ईमेल्स की तरह लिखा जाता है, जो मतलब जो स्टाइल होता है वो उसका उस तरह होता है, आप उसमें डिटेल्स देते हैं, इसलिए क्योंकि वो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे कोई इत्मीनान से जाता है, पूरी अपनी बात करता है और आप उसको उसी इत्मीनान और तसल्ली से डिटेल्स के साथ अपनी बात आ, सुनाते हैं। एक सैम्पल आपको दिखाते हैं, DigiSkills का ही एक पेज है। आपने यहाँ देखा होगा कि जी ये है पोस्ट है, इस पे लिखा है sign ups for DigiSkills are open, enrolments and registrations for the second batch will be starting from the first of November. अब हम अगर इलेवन कॉन है हमारे यहाँ ओल्डेस्ट लिखा हुआ है जी, हम यहाँ पे कहते हैं कि जी हमें मोस्ट रेलेवेंट दे दें, और आप देखेंगे कि ये छोटे छोटे जवाब हैं, एक एक लाइन के, मैक्सिमम दो दो लाइंस के, इससे ज़्यादा नहीं है। और ये हम लोग ज़्यादातर करते रहते हैं। You see whenever you are looking at responding through a brand, आपको एक चीज़ का ख्याल ये रखना है कि आपकी अंग्रेज़ी बिल्कुल ठीक होनी चाहिए, आपकी ग्रामर ठीक होनी चाहिए, आपने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, जो पंक्चुएशंस हैं वो बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। दूसरे लोग चाहे जिस तरह भी बात कर रहे हों उससे आपका कोई ताल्लुक़ नहीं है, मगर आपकी तरफ से जो जाना चाहिए उसका पूरा मफ़हूम जो है उन उनको पता चल जाना चाहिए और उनको अच्छी तरह समझ आ जानी चाहिए कि आप क्या कह रहे हैं, मगर being polite and being cautious. इसी तरह हम अगर इनबॉक्स में जाते हैं तो हम देखेंगे कि जी यहाँ पर भी DigiSkills ने रिस्पॉन्ड किया हुआ होगा। यहाँ पर उन्होंने कहा जी what are your hours, तो उन्होंने कहा कि जी hello, registration for the courses begun, please get in touch with us on our contact page for resolution of your query. वो ये कह रहे हैं कि भाई ये जगह जो है आपके सवाल की वो नहीं है, यहाँ से हम आपको जवाब नहीं दे सकते, आप प्लीज़ ये यहाँ पर जाइए और जो आपकी क्वेरी है आप उधर उसका जवाब ढूंढ लीजिए। तो आपने देखा होगा बड़े कैजुअल है, हेलो कहा है उन्होंने, साथ में उन्होंने इन्फॉर्मेशन जो है बड़े क्लियर तरीके से और अच्छे तरीके से उन्होंने दे दी है। अब हम कोशिश करते हैं कि एक आपको थोड़ा सा लिख के भी बताते हैं।
Let's do a sample. अब हमारे पास DigiSkills को अगर हम देखते हैं, अच्छा जी, किसी ने कमेंट किया DigiSkills पे कि जी can I see the full videos in one go और do I have to wait for each video to be made available, यानी कि क्या मैं सारी वीडियोस जो हैं वो एक दफ़ा में देख सकता हूँ या मुझे एक एक करके इंतज़ार करना है। तो इसका जवाब जो DigiSkills की तरफ से जाएगा वो आप कह सकते हैं कि हाय, अब उसका जो भी नाम है यहाँ पर आप नाम दे देंगे। Of the course is such that you can see the videos one by one so that you can have a full understanding of the material. Please do let us know if we can help you. ठीक है जी, इसको हमने इस तरह इसका जवाब लिख दिया कि जी हाय, जो भी नाम है उनका, thank you for reaching out to us, शुक्रिया बहुत बहुत आपने हमसे सवाल पूछा। कोर्स का तरीका यही है कि एक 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 करके वीडियो खुलेगी ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ सके जो उसका जो कंटेंट है। अगर आपका कोई और सवाल हो तो ज़रूर हमें बताइए। तो बस इसी तरह हमने जल्दी से एक छोटे से तरीके से फॉर्मल येट, अ, कैजुअल, अ, हमने एक रिस्पॉन्ड कर दिया। तो इसी तरह आप भी कोशिश कीजिए कि अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में इसी तरह की राइटिंग करें और never get personal, always be polite, everybody is reading, uh, what you write. और जो भी आप लिखते हैं सब हर कोई देख रहा होता है, पब्लिक होता है, तो जिस तरह आप लिखते हैं, जिस तरह आप बात करते हैं, वो आपके बारे में उतना ही बोलता है और कहता है जितना कि किसी और के बारे में। तो इसलिए जो भी हम लिखते हैं, जिस तरीके से लिखते हैं, वो बहुत ज़रूरी हो जाता है because it tells people a lot about who we are. I hope this has been helpful for you.